जो लोग दिलक कलावा बांध कर हमारी बेटियों के साथ छलावा करते हैं जो लोग सुधर्चुर्ण क्योंकि देश का हैं तो अब जाक है ये लड़की चिंगारी ही नहीं बलकि उस धदक्ती आग से पहले की चेतावनी है जो हमारे लोग जिहाद के मिशन को नाकामियाब करना चाहती है किसने दिखा है ये क्यान का मास? यदा यदा ही धर्मस्य है लानिर्भवती भारत है एंट्री जितनी मर्जी वेटेड हो बस इंट्रेस्टिंग होनी चाहिए हमारे बनारस में एक अहवद है कि साम की फूंच से गाल नहीं घजवाद है मुझे लगता है कि हमें अपने इस रिष्टे को एक मुकमल अंजाम तक पहुचाना होगा एक नहीं पहचान देनी होगी हम आपके लिए ना दुनिया का हर इंतिहान पास करने के लिए तयार है आपके बीटी जीस से साधी करना चाहती है वो लड़का मुसल्मान है कौन है वो लड़का बबलू इकपाल शेक मुझे या किसी ने देख लिया ना कि मैं मंदिर जानो हमारे लोग मुझे काफिर समझ बैठेंगे लेकिन तुम्हारे साथ जो हो रहा हो प्यार मॉबद नहीं है वो है लव जीहान मेरे मुसल्मान हो जाने के वज़े से तुमारा प्यार काम हो गया बेबी डीजे पे थोड़ा सा वरोसा रख वरोसा रख ये डीजे अज़ डीजे ये डीजे अज़ डीजे सोरे हिट गाने बज जाएगा और तुम जिससे प्यार समझ रहे हो ना वो सिर्फ और सिर्फ एक चारीर काकरशन है बस और कुछ नहीं है हर मुसल्मान बुरा नहीं होता है और जिसने सनादन धरम का अपमान किया हो वो हमारे लिए दुश्मन है भले ही वो हमारे लिए बेटी क्यों ना हो जीते जी अपने पाबा को हम नेरक पे ठकेल दिये हिन्दु समाज की लोगों के चहरे पे कालिक पूर दिये हो तो मगर कमजोर पढ़ गई ना तो लड़ाई कभी नहीं जीत पाई गया कमजोर नहीं पढ़ेंगे देख अब तो आदत सी पढ़ चुकी है पंगाले ने मुश्किल में है हिंदूस्तान अब जलाद बनना होगा इन धर्मांद पापियों से बेटियों को आसाद करना होगा तुमसे घंदू लड़की नहीं हुना दी जाता है बस नो मोर कनवर्शन